Hello guys, welcome to technical P.R channel. और आज के इस वीडियो में मैं सेंसर टेस्ट करने वाला हूँ चार चार स्मार्ट वॉचेस का, D T hundred, M C eighty eight pro, W two six और W two six plus pro. तो आज इन चारों ही स्मार्ट वॉचेस का सेंसर टेस्ट करने वाला हूँ और आप सभी को बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी होगी कि इन स्मार्ट वॉचेस का सेंसर वर्क करता है या फिर नहीं करता है, तो आज वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आ गई है, ये है D T hundred smart watch. तो इस स्मार्ट वॉच का नाम है D T hundred smart watch और ये जो है इसके अंदर आपको हार्ट रेट सेंसर अभी मैं टेस्ट करके बताने वाला हूँ। और इसको मैं तीन कंडीशन में टेस्ट करूँगा। एक बार इसे हवा में रख के टेस्ट करूँगा, एक बार इसे नीचे रख के टेस्ट करूँगा और एक बार इसे हाथ में पहन के टेस्ट करूँगा। तो इससे क्लियर हो जाएगा कि ये जो स्मार्ट वॉच है इसका हार्ट रेट सेंसर ट्रू है या फिर ये भी फेक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इसे मैं हवा में रख के ट्राई करता हूँ। तो हार्ट रेट सेंसर मैंने इसका ऑन कर दिया है और पीछे लाइट्स आना चालू हो चुकी है। तो चेक करते हैं ये हवा में मेजरमेंट बताता है या फिर नहीं बताता है। तो यहाँ पे मतलब बहुत ज़्यादा देर हो चुकी है और अब ये बता रहा है सेवेंटी टू बी पी एम। तो मतलब ये हवा के अंदर, हवा के ऊपर भी मतलब शो करता है बी पी एम। तो मतलब ये तो फेक है, पर कभी-कभी इसमें ऐसा होता है कि हवा में ये शो नहीं करता है। मतलब कभी-कभी आज मैंने सुबह ट्राई किया था तब हवा के अंदर शो नहीं कर रहा था, पर कभी-कभी हवा के अंदर शो करता है इसके अंदर बी पी एम। तो इसका मतलब ये है कि इसके अंदर प्रॉक्सिमिटी सेंसर लगा हुआ है और उसकी वजह से ये हवा के अंदर बी पी एम शो नहीं करता है। पर कभी-कभी अभी जैसे कि आप देख रहे हैं तो ये कभी-कभी DT100 जो स्मार्ट वॉच है हवा के अंदर भी बी पी एम शो कर देती है। और फिर नीचे रख के भी ट्राई कर लेते हैं कि क्या बी पी एम बताती है इस ग्रास का। तो इसका हार्ट रेट ऑन कर लेता हूँ और इसके बाद ग्रास का बी पी एम चेक कर लेते हैं आज हम सभी कि ग्रास का क्या बी पी एम रहता है इसमें। तो आज का ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि एंड में मैं इन चारों वॉचेस को एक साथ हाथ में पहन के देखूंगा कि सभी की रीडिंग सेम आती है या फिर अलग-अलग आती है। तो वीडियो तो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है और आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा अमेजिंग है। ग्रास की बी पी एम शो कर रही है सेवेंटी टू सिक्सटी नाइन, क्या बात है। मतलब आजकल ग्रास भी ज़िंदा हो गई। और हाथ में भी पहन के देख लेता हूँ। तो मेरे हाथ पे भी टेस्ट कर लेते हैं एक बार। तो मैंने हार्ट रेट सेंसर इसका ऑन कर दिया है।
तो अभी दो से तीन सेकंड के बाद रीडिंग जो है वो शो हो जाएगी इसमें। तो आप देख सकते हैं 73 बता रहा है बीपीएम। तो अब ये जो बीपीएम बता रहा है ये कितनी सही है वो तो तभी पता चलेगा जब हम लास्ट में चारों ही वॉचेस का एक साथ बीपीएम चेक करेंगे। तो चलिए अब टेस्ट कर लेते हैं W two six smart watch का बीपीएम। तो इसे टेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे ग्रीन लाइट आना चालू हो चुकी है और ये तो मतलब टोटली फेक दिख रहा है क्योंकि ग्रीन लाइट जो है ये बिल्कुल भी ब्लिंक नहीं कर रही है और ये नॉर्मल एलईडी लाइट की तरह लाइट है और एयर के अंदर इसने शो कर दिया है 89। तो 89 शो कर रहा है बीपीएम एयर के अंदर। और अब इसे ग्रास पे रख के चेक कर लेते हैं कि क्या बीपीएम शो करता है। मैं ऑन कर देता हूँ। तो हार्ट रेट सेंसर जो है ये ऑन हो चुका है। तो अब चेक कर लेते हैं कि क्या रीडिंग शो करता है ये ग्रास के ऊपर। तो 74, क्या बात है, 74 बीट्स इसने काउंट की है ग्रास के ऊपर। तो ये बहुत ही ज़्यादा, ओ हो हो 90, क्या बात है, मतलब ग्रास के ऊपर 90 बीपीएम आने लग गई इसके अंदर, क्या बात है, मतलब इससे ज़्यादा अच्छी बात क्या हो सकती है। तो अब इसके, इसको मैं हाथ में पहन के भी टेस्ट कर लेता हूँ कि क्या बीपीएम शो करती है ये स्मार्ट वॉच। तो इसे हाथ में मैंने पहन लिया है। तो अब टेस्ट करते हैं इसका हार्ट रेट सेंसर। तो इसका हार्ट रेट सेंसर ऑन हो चुका है। तो अब चेक करते हैं कि मेरी क्या बीपीएम शो करता है ये स्मार्ट वॉच। वाह क्या बात है, मेरी जो बीपीएम है ये 80 बता रहा है, मतलब ग्रास की बता रहा था 90 और मेरी बता रहा है 80, मतलब मेरी जो बीपीएम है वो ग्रास से भी कम है, क्या बात है। तो डब्ल्यू टू सिक्स के अंदर भी कई हद तक पता चल रहा है कि बीपीएम जो है ये फेक है। तो चलिए अब टेस्ट कर लेते हैं W two six plus pro जो स्मार्ट वॉच है इसका हार्ट रेट सेंसर। तो इसका हार्ट रेट सेंसर सबसे पहले एयर में टेस्ट कर लेते हैं। तो ये ऑन हो चुका है और इसके पीछे चार आपको एलईडी लाइट देखने को मिल जाती है। तो चेक कर लेते हैं क्या ये एयर में मेजरमेंट बताएगा या फिर नहीं बताएगा। तो एयर में तो बता दिए इसने मेजरमेंट 83, 82 बीट्स पर मिनट, क्या बात है। तो चलिए अब इसको ग्रास के ऊपर टेस्ट कर लेते हैं। तो मैं ऑन कर लेता हूँ इसका हार्ट रेट सेंसर। तो देखते हैं ग्रास के ऊपर ये क्या मेजरमेंट बताती है ये स्मार्ट वॉच। 81 बता रही है ग्रास पे, नहीं 89। ग्रास की तो मतलब ये ज़्यादा ही बताती है स्मार्ट वॉचेस, आखिर बात क्या है। तो चलिए अब मेरे हाथ में भी पहन के बता देता हूँ। तो ये जो स्मार्ट वॉच है इसका हार्ट रेट सेंसर मैं हाथ में पहन के भी टेस्ट कर लेता हूँ एक बार। देखते हैं मेरा क्या हार्ट रेट है।
86 BPM बता रही है। ठीक है, बहुत बढ़िया। अब हम टेस्ट कर लेते हैं M C eighty eight pro smart watch में। तो चलिए अब Heart Rate Sensor Test कर लेते हैं M C eighty eight pro smart watch का। और इसके अंदर बिल्कुल प्लेन आता है, कोई भी सेंसर मतलब नज़र तो नहीं आता है, पर अब देखते हैं कि क्या हार्ट रेट शो करेगा ये। तो हार्ट रेट पे क्लिक कर देते हैं। तो सबसे पहले हवा में चेक कर लेते हैं कि क्या हार्ट रेट शो करता है ये। पीछे रेड एलईडी लाइट्स आ रही है। तो देखते हैं M C eighty eight pro smart watch क्या हार्ट रेट शो करती है। एयर के अंदर शो किया है 78 BPM और ग्रास के ऊपर देख लेते हैं, ग्रास के ऊपर चेक कर लेते हैं कि क्या BPM show करती है ये स्मार्ट वॉच। तो 75 BPM show कर रही है ये स्मार्ट वॉच ग्रास के ऊपर। तो अब जिस चीज़ का आप सभी को इंतज़ार था कि सारी वॉचेस को अगर एक साथ हाथ में पहन लिया जाए तो क्या डिफरेंस आएगा इन सब की रीडिंग में, तो वही टेस्ट करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए अब चारों ही वॉचेस के हार्ट रेट सेंसर को एक साथ टेस्ट करते हैं और क्या रिजल्ट मिलता है वो चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे W two six plus pro smart watch, उसके बाद DT100, उसके बाद W26 और उसके बाद M C eighty eight pro smart watch. तो चेक कर लेते हैं ये चारों ही स्मार्ट वॉच क्या हार्ट रेट शो करती है। तो W two six plus pro दे रही है 87 और M C eighty eight pro का भी चेक कर लेते हैं एक बार। M C eighty eight pro जो है ये 75 BPM दे रही है और 73 दे रही है DT100 smart watch और W26 सबसे लेट BPM दे रही है, पता नहीं क्या देगी। इसके बाद फाइनल रिजल्ट ये मिल रहा है कि W two six plus pro दे रही है 86, W26 दे रही है 75 और यहाँ पे M C eighty eight pro दे रही है 75 और DT100 अब देने वाली है मेजरमेंट तो 62। तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा वेरिएशन है सारे में, मतलब बस, अ, W two six plus pro जो है और W26 है, इन दोनों के मेजरमेंट काफ़ी हद तक सेम आ रहे हैं W two six plus pro के और W26 के। और M C eighty eight pro ने तो दे दिया है मेजरमेंट 75 और DT100 दे रही है 60 के आसपास। तो आप देख सकते हैं कि कितना सारा वेरिएशन है इन स्मार्ट वॉचेज़ के हार्ट रेट सेंसर में। और ये जो हार्ट रेट सेंसर है इन स्मार्ट वॉचेज़ के अंदर फेक आता है और अगर आपको रियल हार्ट रेट सेंसर चाहिए तो फिर आपको किसी भी स्मार्ट वॉच के अंदर नहीं मिल सकते, चाहे आप एप्पल वॉच ही ले लीजिए 30,000 की, पर बिल्कुल एक्यूरेट हार्ट रेट सेंसर आपको किसी भी वॉच के अंदर नहीं मिल सकते हैं। उसके लिए आपको प्रॉपर वो जो इक्विपमेंट होता है वही ख़रीदना पड़ेगा।
क्योंकि ये जो स्मार्ट वॉचेस होती है ये सिर्फ पल्स को मेजर करके हार्ट रेट सेंसर शो नहीं कर सकती है। तो आज के इस वीडियो का यही कंक्लूजन निकला है कि ये जो क्लोन्स होते हैं किसी भी क्लोन का हार्ट रेट सेंसर वर्किंग नहीं होता है। तो अगर आप हार्ट रेट सेंसर के हिसाब से ले रहे हैं तो ये वर्किंग नहीं है, और अगर आपको थोड़ा बहुत भी एक्यूरेट चाहिए तो फिर आप एम आई बैंड ले सकते हैं या फिर कुछ और ले सकते हैं, पर इनका हार्ट रेट सेंसर वर्किंग नहीं होता। इनके अंदर आपको कुछ और अलग-अलग फीचर्स मिल जाते हैं जो कि आपको दूसरी वॉचेस के अंदर नहीं मिलते हैं। और आज का मेरा यही मोटिव था आपको बताना कि हार्ट रेट सेंसर वर्किंग होता है या फिर नहीं होता है। तो उम्मीद है आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा और बहुत मज़ा आया होगा। तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thanks for watching.